हेलो, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे BATHROOM में कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं। आप अपने BATHROOM में बहुत सारी चीज़ें देखते हैं ना, तो उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। ये सबसे यहाँ से शुरू करते हैं। ये है शावर। शावर में से क्या होता है, जब आप इसको ऑन करते हैं और ये ऊपर लगा होता है तो उसमें से जैसे रेन गिरती है इस प्रकार से वाटर गिरता है, होता है ना मज़ेदार। और ये क्या है, मिरर। मिरर में क्या करते हैं, मिरर में आप अपना फेस देखते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट ये क्या है, ये है टॉयलेट सीट। ये लगा होता ही यहाँ बैठ के इस पे बैठते हैं आप, तो आप, अ, टॉयलेट के लिए जाते हैं, तो ये टॉयलेट सीट कहलाती है। और ये क्या है भाई, ये इतना बड़ा, ये बाथ टब। ये इतना बड़ा टब होता है, इसमें वाटर में सोप को मिक्स करते हैं, बहुत सारे बबल्स आते हैं और इसमें फिर बात करते हैं, नहाते हैं। And what is this, this is bucket. Bucket को हिंदी में क्या कहते हैं, बाल्टी। यानी कि जो बाल्टी आपकी वो क्या कहलाई, bucket. And what is this, bathroom slippers. क्योंकि BATHROOM में जाने के लिए दूसरी चप्पलें होती हैं तो उन्हें BATHROOM स्लीपर्स ही कहा जाता है। अब हम टॉप पे चलते हैं और यहाँ देखते हैं what is this, this is wash basin. क्या कहते हैं इसको, wash basin. And what is this, this is tap. And what is this, this is toilet paper. जहाँ वाटर नहीं होता है वहाँ इसको यूज़ करते हैं कुछ लोग। And what is this, this is toothpaste. What is this, this is toothbrush. What is this, this is towel. What is this, this is soap. साबुन, साबुन को क्या कहते हैं, सोप कहते हैं। And what is this, this is talcum powder. Powder लगाते हैं घमौरियाँ ना निकले इसलिए, और अच्छी सी स्मेल आए आप में। And what is this, this is mug, ये तो आपको पता ही होगा। And this is shampoo. चलिए एक बार फिर रिवाइज करते हैं। शावर, मिरर यानी कि शीशा, toilet seat, bath tub, bucket बाल्टी, BATHROOM स्लीपर BATHROOM की चप्पलें, shampoo, mug, talcum powder, soap यानी कि साबुन, टावल तौलिया, toothbrush, toothpaste, toilet paper, tap, और वॉश बेसिन। सब समझ में आ गया ना? तो आपको याद रखना है और एक दो बार इसको रिवाइज़ करना है ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। फिर अब।